Welcome students, class tenth के आज हमने आपके टेस्ट सीरीज में Grammar पार्ट लिया है। इसमें आप टेस्ट देने के साथ सारे जो भी आपके टॉपिक्स हैं इनके आंसर्स भी ट्रिक के साथ बनाना सीखेंगे। यानी आपको ये टेंशन की ज़रूरत नहीं है कि आपका 15 में से कितना स्कोर होता है, बल्कि आपको साथ ही ये जो क्वेश्चन हैं इनको बनाना भी हम सिखाएंगे, लेकिन साथ ही आपका टेस्ट भी होना ज़रूरी है। उसी से आप स्वयं की परफॉर्मेंस का पता लगा सकते हैं। पहला आपके correct form of the verb से हमने लिया है क्वेश्चन, ये फोर क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है after after I blank space complete my work I went to market. आपके सामने फोर ऑप्शंस दिए हुए हैं, ए बी सी डी में से आपको एक सेलेक्ट करना है। तुरंत आप सेलेक्ट कीजिए, फिर मैं समझाऊंगा कि आंसर आएगा और ये क्यों आया। प्लीज़ तुरंत आपको इतना ही टाइम मिलेगा। वहाँ पर आपके सामने चार ऑप्शन दिए हुए हैं, कंप्लीटेड, हेड कंप्लीटेड, कंप्लीट और कंप्लीट्स। चार ऑप्शन है। पहला क्वेश्चन आपके सामने है और इसका आंसर आपने ज़रूर बना लिया होगा। आप अपना स्कोर ज़रूर चेक करें, एक कॉपी पेन रखें, वहाँ पर आप इन क्वेश्चंस को हल करें। इनके आंसर्स मैं बता रहा हूँ। पहला क्वेश्चन है, इसका आंसर आपने ज़रूर बना लिया होगा और इसका आंसर है आपके सामने बी, हेड कंप्लीटेड। क्यों आया बता देता हूँ। बिफोर आफ्टर वाला दिया हुआ है, आपको पता है बिफोर आफ्टर वाले में एक तरफ पास्ट सिंपल आता है, दूसरी तरफ परफेक्ट आता है। सीधा सा हिसाब है, कोई भी रूल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। बिफोर आफ्टर वाले में एक तरफ परफेक्ट आता है, एक तरफ सिंपल आता है। ये देखिए यहाँ पर वेंट दिया हुआ है, यानी पास्ट सिंपल दिया हुआ है, वर्ब की सेकंड फॉर्म, तो इधर तो हेड कंप्लीटेड ही आना है। Number two, by the end of this month Seema blank space spend all the money. और चार ऑप्शन आपके सामने हैं, will spend, spends, will be spending, will have spent. चार ऑप्शन है। क्वेश्चन ये रहा, ऑप्शंस ये रहे। तुरंत आप अपना आंसर सोचिए या लिखिए तुरंत, ज़्यादा समय नहीं है क्योंकि पेपर में आपको बहुत सारा वर्क करना होता है। चार ऑप्शन आपके सामने हैं, ज़रूर आपने आपका आंसर सोच लिया होगा और इसका सही आंसर है डी, will have spent, क्योंकि फ्यूचर परफेक्ट में एक ही एडवर्ब है, यानी एक ही पहचान है और सब में बहुत सारे एडवर्ब हैं। फ्यूचर परफेक्ट की एक ही एडवर्ब है बाय, और बाय का मतलब होता है तक। इसका अर्थ हुआ इस महीने के अंत तक सीमा उसके पूरे पैसे खर्च कर चुकी होगी, चुका होगा, चुकी होगी, चुके होंगे। फ्यूचर परफेक्ट की पहचान है और बाय एडवर्ब है, टाइम एडवर्ब, फ्यूचर परफेक्ट की एक ही पहचान है और इसमें आपको पता है will have या shall have plus third form आता है।
Number three, she fell down while she blank space walk in the garden. चार ऑप्शन है, walked, is walking, was walking और वॉक्स। चार ऑप्शन आपके सामने हैं। क्वेश्चन ये रहा, ऑप्शंस ये रहे। तुरंत अपना जवाब सोचिए क्या आएगा। जरूर से आपको ये आंसर बनाना है, जरूर से आपको आ गया होगा। क्वेश्चन को ध्यान से समझिए और फिर आपका आंसर बनाइए। इसका सही जवाब है, इसका सही जवाब है आपके सी, वॉज वॉकिंग। क्यों है समझा देता हूं। यहां पर गौर कीजिए, यहां पर जब when while आ रहे हों, मोस्टली अधिकतर कोई कोई सेंटेंस अलग निकल सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर में when while आ रहे हों तो एक तरफ तो क्या आता है पास्ट सिंपल जो कि दिया हुआ है, fall F A double L, उसकी second form F E double L fell दी हुई है, और दूसरी तरफ क्या आता है जब when while आ जाए तो एक तरफ पास्ट सिंपल, दूसरी तरफ पक्का पास्ट कंटिन्यूस टेंस आता है। ये सारे नियम आप लिख लीजिए। तो यहाँ पर आप देखिए सी दिया हुआ है और ये तो पास्ट सिंपल है, ये प्रेजेंट कंटिन्यूस है, ये प्रेजेंट सिंपल है, तो एक ही तो बचा पास्ट कंटिन्यूस, तो वॉज वॉकिंग आएगा। Question four, he rarely come here. चार ऑप्शन आपके सामने है, he rarely come blank space, यहाँ पर आपको कम किया सही करेक्ट फॉर्म भरनी है, और here come, comes, has come, will come. चार ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं। यहाँ पर आप आपका आंसर जरूर से बनाइए। He rarely blank space come here, चार ऑप्शन आपके सामने है, come, comes, has come, will come में से क्या आएगा। आपको जरूर आंसर आ गया होगा। और इसका सही जवाब बताता हूं मैं आपको। इसका सही जवाब है बी, कम्स। क्यों आया? क्योंकि ये जो पहचान दी हुई है rarely, usually, always, frequently, generally, ये सारे जितने भी हैं ये सब प्रेजेंट सिंपल टेंस की पहचान है, सिंपल प्रेजेंट टेंस की। और यहाँ पर ही दिया हुआ है, यानी कि he she it singular number name के साथ आपको पता है ए से एस आता है फर्स्ट फॉर्म में, तो कम के साथ कम्स आ गया। अब हम पैसिव वॉइस में बढ़ते हैं। He sold his old car yesterday, ये पांचवा, he sold his old car yesterday, इसकी पैसिव बनाइए आप, आपके पास कुछ सेकंड से, और ये पांचवे की पैसिव बनाइए। आप यहाँ पर अगर फुल मार्क्स ले लेंगे तो पक्का आपका बोर्ड का जो पेपर है वहाँ भी आपकी Grammar बहुत अच्छी जाएगी, क्योंकि प्रैक्टिस ज़रूरी है, बिना प्रैक्टिस के हम वहाँ जा नहीं सकते। आप आपका आंसर बनाइए, फिर मैं आंसर बताता हूँ। He sold his old car yesterday.
ज़रूर से आपने आपका आंसर बना लिया होगा। अब हम इसका आंसर समझते हैं। इसका आंसर हम यहाँ लिखते हैं। आपको क्या करना है, सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाना है। यानी कि ये तो आपको पता होगा कि ही, ही तो क्या है सब्जेक्ट, और हिज ओल्ड कार क्या है ऑब्जेक्ट। ये तो है टाइम, तो टाइम को तो छेड़ते नहीं है, सबसे लास्ट में लिखते हैं। और ये दी हुई है वर्ब, वर्ब किस में दी हुई है, देखिए सेल की सेकंड फॉर्म दी हुई है सोल्ड। अब हमें पता है पैसिव में क्या होता है, एक टेंस आगे सरक जाता है, यानी उसकी वर्ब्स लेते हैं हम, हेल्पिंग वर्ब्स। तो ये पास्ट सिंपल का है तो किस में चला जाएगा, पास्ट कंटिन्यूअस में, यानी जो आएगा वो वॉज वर आएगा। ठीक है, अब सबसे पहले हम क्या करते हैं, हिज ओल्ड कार यहाँ पर लिख देते हैं, क्योंकि ये ऑब्जेक्ट है, इसको सब्जेक्ट बनाएंगे। तो हमने यहाँ क्या किया, हिज ओल्ड कार यहाँ पर लिख दिया। अब पास्ट सिंपल का है तो कंटिन्यूअस में जाएगा तो वॉज वर आएगा। कार एक वचन है, सिंगुलर नंबर है, तो क्या लगाएंगे, वॉज लगाएंगे। तो हमने वॉज लगा दिया। अब यहाँ सोल्ड दी हुई है सेकंड फॉर्म, तो सेल की सेकंड फॉर्म सोल्ड होती है और थर्ड भी सोल्ड होती है, यानी कि वर्ब तो हमें यहीं पर मिल गई। तो ये हमने यहाँ पर लिख दिया his old car was sold, और हिम को किस में बदल देते हैं, बाय हिम में। ये हमने लिख दिया बाय हिम, और टाइम को वैसा का वैसा लिख दिया यस्टरडे, ये वहीं लास्ट में था, पैसिव में भी हमने लास्ट में लिख दिया। ये हमारा आंसर हो गया। Question six, Mohan has bought two new pens. इसको पैसिव में बदलना है आपको, Mohan has bought two new pens. इसको पैसिव में बदलिए तुरंत, फिर मैं आंसर बताता हूं। Mohan has bought two new pens. Six वाले को तुरंत बनाइए, ज़्यादा टाइम नहीं है, वहां पर आपको लिमिटेड टाइम मिलता है पेपर में। ज़रूर से आपने आपका आंसर बना लिया होगा Mohan has bought two new pens का। और अब मैं आपको बताता हूँ, सबसे पहले तो मैं वही सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट, तो ये मोहन है सब्जेक्ट, ये तो हो जाएगा ऑब्जेक्ट, और टू न्यू पेन्स है ये हो जाएगा आपका सब्जेक्ट, ये वर्ब है ही सही। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो इस ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बना लें। तो हमने क्या किया, टू और न्यू और पेन्स हमने यहाँ पर लिखे, टू न्यू पेन्स लिखे। अब यहाँ पर देखिए हेज हेव वाला है तो हेज हेव प्लस बीन में चला जाएगा, एक टेंस आगे सरक जाएगा। अब हेज हेव वाला है तो सिंगुलर के साथ हेज आता है और प्लूरल के साथ हेव आता है। यहाँ पेन्स दिया हुआ है, बहुवचन है, प्लूरल है, तो क्या आएगा, हेव आएगा, और एक टेंस आगे खिसक जाएगा, यानी बीन भी साथ में आएगा। Two new pens have been और बोट बाय सेकंड फॉर्म यहाँ पर थर्ड फॉर्म दी हुई है ऑलरेडी परफेक्ट में हेज के साथ, तो थर्ड फॉर्म तो हमें यहाँ पर मिल गई। थर्ड बोट होती है, ये लिख दिया two new pens have been bought, ये हमने लिख दिया। और बाय लगाकर क्या लिख देंगे, मोहन। सब्जेक्ट को बाय लगाकर लिख देते हैं इधर ऑब्जेक्ट में, बाय मोहन। ये हमारा पैसिव वॉइस बन गया। अब हम आ गए साहब यहाँ पर Framing questions में। ये देखिए whose dress blank space question mark, answer ये दिया हुआ है, इससे हमें क्वेश्चन बनाना है। This is my dress का क्वेश्चन बनाना है आपको Framing questions में। हुज ड्रेस तुरंत बना लीजिए। हुज ड्रेस ब्लैंक स्पेस दिया हुआ है, क्वेश्चन मार्क है। This is my dress answer लिखा हुआ है, आंसर दिया हुआ है, आपको क्वेश्चन बनाना है। जरूर से बन गया होगा, बहुत सिंपल है। अब आंसर कितना सिंपल है देखिए, हुज ड्रेस, किसकी ड्रेस है ये। अब जवाब क्या है, my dress, मेरी ड्रेस है। तो इस my dress को छोड़कर ये जो दिया हुआ है इसे उल्टा लिख देंगे, हुज ड्रेस, ये इज इधर लिखेंगे, is this, whose dress is this. My dress को हटा दिया, this is my dress, तो ये ड्रेस किसकी है, तो इसको उल्टा लिख देते हैं, इज इधर और दिस इधर, बस हुज ड्रेस is this बन गया। Question number 8, Naresh does not like sweets, इसका question tag बनाना है आपको। क्वेश्चन नंबर 8 का तुरंत बना दीजिए। Naresh does not like sweets, question tag. ये सारे क्वेश्चन आपके बोर्ड में आने जा रहे हैं बिल्कुल इसी पैटर्न पर सेम, और आपको जरूर से इनके प्रैक्टिस करना चाहिए। पेपर में बहुत कम समय रह गया है और आपके लिए सख्त ज़रूरी है इसकी प्रैक्टिस करना। कई स्टूडेंट्स को ज़रूर आ गया होगा ये। अब मैं आंसर बताता हूँ। question tag तो बहुत सिंपल है। सबसे पहले तो जो आपका सब्जेक्ट दिया हुआ है उसको ही सी दे इट में चेंज कर लें। नरेश क्या है, मेल है तो ही आएगा, और नेगेटिव है तो पॉजिटिव में चेंज कर लेंगे, यानी कि डज नोट वाला है तो डज लिख देंगे, और नरेश को किस में चेंज कर लेंगे, ही में, तो डज ही, ये बन गया question tag. कोई बहुत ही सिंपल है। देखिए नरेश पुरुष था तो ही में चेंज कर लिया, लड़की होती फीमेल होती तो शी में चेंज कर देते, स्टूडेंट्स पीपल बहुवचन होते तो दे में चेंज कर लेते, नेगेटिव है तो पॉजिटिव बना दिया, पॉजिटिव होता तो डजेंट से बना देते, नेगेटिव बना देते। आगे बढ़ते हैं, अब आपके कंजंक्शन में आ गए। इसके 3 क्वेश्चन आपके आने जा रहे हैं। हर क्वेश्चन 1 मार्क का आएगा, आपके टोटल 15 मार्क्स के हैं। Question 9, Nisha is intelligent, Rekha is intelligent, both end से आपको इसको कनेक्ट करना है, जरूर से आपको आ जाएगा। Nisha is intelligent, Rekha is intelligent, both end से कंजंक्शन बनाना है, आपको कनेक्ट करना है, जोड़ना है इनको। Rekha is intelligent, Nisha is intelligent और रेखा इज इंटेलिजेंट, तुरंत बना दीजिए और ज़रूर से आपको आ गया होगा। देखिए दोनों की एक जो उनकी विशेषता है कॉमन दी हुई है, ज़रूर से आपने कॉपी पेन अपने साथ रखिए और फिर अपने आंसर्स मैच कीजिए। अब मैं आंसर बता रहा हूँ आपको क्या करना है। जो दो डिफरेंट सब्जेक्ट दिए जाएं उनकी विशेषता कॉमन हो तो ये बोथ एंड या जो भी जहाँ पर भी डबल वाले होते हैं, नॉट ओनली बट आल्सो, जो भी डबल वाले होते हैं पहले के साथ पहला और दूसरे के पहले दूसरा लगा देते हैं, कुछ नहीं करना। देखिए यहाँ पर समझते हैं ये बोथ है। अब यहाँ पर is intelligent, is intelligent common है, ये दो ही तो अलग हैं, इन दोनों के बीच में ही हमें बोथ एंड लगाना है। तो पहले वाले के पहले पहला, यानी सबसे पहले लिखेंगे हम यहाँ पर बोथ, ये लिखा हमने बोथ, फिर लिखेंगे निशा, पहले वाले के पहले पहला, ठीक है, लिख दिया पहला, इसके साथ पहला। अब दूसरे वाले के साथ दूसरा, ये रहा रेखा एंड रेखा, बाकी तो कॉमन है ही सही, ये हमने लिख दिया रेखा। देखिए आप यहाँ पर बोथ निशा एंड रेखा, अब ये तो कॉमन है इंटेलिजेंट इंटेलिजेंट, अब ये दो हो गए, एक था तो इज लगा रखा था, अब बोथ निशा एंड रेखा कितने हो गए दो, तो इज एम आर वाले में क्या आता है, बहुवचन के साथ प्लूरल के साथ आर आता है, तो हमने क्या लिख दिया यहाँ पर आर, और फिर दोनों की कॉमन है इंटेलिजेंट, आर इंटेलिजेंट, ये लिख दिया हमने। Both Nisha and Rekha are intelligent. Question 10, he saw me she saw me, either word से जोड़िए इसे। क्वेश्चन 10 ये वाला, he saw me she saw me, either word से कनेक्ट करना है। सेम मेथड है, बोथ एंड वाला ही मेथड है, ज़्यादा टिपिकल नहीं है। He saw me she saw me, either or से कनेक्ट कीजिए, अपना आंसर तुरंत बनाइए। आइदर ओर से she, he saw me she saw me, इसका मतलब होता है या तो या। जरूर से आंसर बना लिया होगा आइदर ओर में he saw me she saw me, बिल्कुल वैसे ही करना है, पहले वाले के साथ पहला, दूसरे वाले के साथ दूसरा। ये देखिए सबसे पहले क्या करेंगे आंसर में आइदर सबसे आगे लिख देंगे आइदर। अब ये ही है ना, ये पहला वाला है, देखिए पहले वाले के साथ पहला, दूसरे वाले के साथ दूसरा, और यहाँ पर ले लेंगे और ये देखिए सामी, सामी तो इंटेलिजेंट है ही सही, सॉरी सामी सामी तो कॉमन है, जैसे इंटेलिजेंट कॉमन था ना ऐसे यहाँ पर कॉमन है, तो आइदर ही और सी। अब जो कॉमन है ये मैंने अंडरलाइन किया हुआ, इसको एक लिख दिया, दो बार लिख रहा है, एक बार लिख देंगे आइदर ही और सी, और ये कॉमन वाला कॉमन लिख देंगे, या तो उसने या इसने मुझे देखा, आइदर ही ये ही और ये सी और सी, सामी सामी कॉमन है, ये बन गया। Although question 11, she is very poor, she helps the needy, although से कनेक्ट करना है।
She is very poor, she help the needy. Although का मतलब होता है यद्यपि, दो और ऑल दो का मतलब क्या होता है यद्यपि। और यहाँ पर आपके दिया हुआ है इलेवेंथ क्वेश्चन, तुरंत जोड़ दीजिए इसको। She is very poor, she help the needy, although से कनेक्ट करना है, तुरंत बना लीजिए sentence. She is very poor, she helps the needy, although से कनेक्ट करना है। फिर मैं आपको आंसर बताने जा रहा हूँ। Question number eleven, she is very poor, she help the needy, although से। अब आपका आंसर आ रहा है, ये देखिए ऑल दो होता है यद्यपि, यद्यपि वो बहुत गरीब है फिर भी वो नीडी यानी जरूरतमंदों की मदद करती है। तो ये जो ऑल दो है आप क्या करेंगे, इस जगह लगा देंगे, इस जगह पर मैं यहीं बता देता हूँ। ऑल दो ये यहाँ पर लिख दिया हमने, although she is very poor, यहाँ फुल स्टॉप की जगह कोमा कर दे और ये स्मॉल लेटर में कर दे। ये although she is very poor, यद्यपि वो बहुत गरीब है, शी हेल्प्स the needy, इस कोमा का मतलब हो गया फिर भी वो गरीब की या नीडी यानी जरूरतमंद की मदद करती है। Question twelve, Meena said to Ram where do you live. ये आपका है क्या नरेशन डायरेक्ट इनडायरेक्ट, इसको आपको इनडायरेक्ट में चेंज करना है। Meena said to Ram where do you live, तुरंत बना दीजिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। मीना ने राम से कहा where do you live. Question twelve है Meena said to Ram where do you live, ये आपका इंट्रोगेटिव है, प्रश्नवाचक वाला है। आंसर बना लीजिए, प्रश्नवाचक वाले को कैसे बदलते हैं तुरंत बना दीजिए। मीना से टू राम वाला, मैं आपका वेट कर रहा हूं, इंतजार कर रहा हूं, आंसर बताऊंगा। Meena said to Ram where do you live. Question twelve, जरूर से इसमें हर टेंस का आपको प्रोनाउन का ध्यान रखना पड़ता है। डायरेक्ट इनडायरेक्ट में आंसर जरूर बन गया होगा। मीना से टू राम। अब सबसे पहले तो ये देखिए आंसर आ रहा है आपका, नहीं भी आया हो तब भी यहाँ समझिए, ये आपका देखिए प्रश्नवाचक है, इंट्रोगेटिव है। इंट्रोगेटिव में सेड को किसमें बदलते हैं, आस्क्ड में, और टू हटा देते हैं। आइए देखते हैं मीना का हमने क्या किया, मीना लिख दिया, ठीक है। ऐसे बाय सीक्वेंस चलिए, आप गलती नहीं होगी। सेड टू को हटा दिया, यहाँ पर हमने आस्क्ड लगा दिया, ठीक है, और राम लिख दिया। अब कोमा वोमा सब हटा देंगे हम, ये कोमा हट के सब, यानी मीना आस्क्ड राम। अब ये देखिए टेंस कौन सा है, टेंस है do does किस में आता है, प्रेजेंट सिंपल में, ठीक है, यानी कि सीधा किस में जाता है, एक टेंस सीधा जंप होता है दूसरे टेंस में। प्रेजेंट सिंपल जाता है पास्ट सिंपल में, यानी कि पास्ट सिंपल में जाएगा। अब ये भी पता होना चाहिए आपको कि क्वेश्चन वाला जो होता है प्रश्नवाचक वो सकारात्मक हो जाता है, यानी कि ये जो प्रश्नवाचक चिन्ह है ये वाला, ये हटाकर हम इसको अफर्मेटिव में, सकारात्मक में बदलते हैं। यानी वेहर का वेहर लिख दिया हमने, ध्यान से समझना, और यू दिया हुआ है, यू को बदलेंगे, यू को किसमें बदलेंगे आपको जरूर नियम ध्यान होगा, अगर नहीं हो तो आप आपके अपने वीडियो डले हुए हैं डायरेक्ट इनडायरेक्ट के, वहाँ पर देखिए सन बटा एक दो तीन, यानी कि जो यू कौन सा पर्सन है, सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा। ये सेकंड पर्सन ये रहा ऑब्जेक्ट के अनुसार। अब यहाँ पर ऑब्जेक्ट कौन है, राम, यानी राम पुरुष है, तो ये राम पुरुष है तो किसमें बदलेंगे, ही में, वेहर ही, ठीक है। और ये देखिए did live बनता, अब did do को पास्ट सिंपल में ले जाएंगे, प्रेजेंट सिंपल में तो डिड आता, लेकिन कंडीशन क्या है कि प्रश्नवाचक को किसमें बदलना रहता है, सकारात्मक में। तो पास्ट सिंपल में सकारात्मक में बदलेंगे तो डिड नहीं आएगा, बल्कि क्या आएगा, पास्ट सिंपल की वर्ब क्या होती है, सेकंड फॉर्म होती है, तो लिव को सेकंड फॉर्म लिव्ड में लिख देंगे, वेहर ही लिव्ड, और फुल स्टॉप लगा देंगे, Ram where he lived. Question 13, my teacher said to me have you done your work. ये आपको बदलना है इनडायरेक्ट में, my teacher said to me have you done your work, ये आपको इनडायरेक्ट में बदलना है, डायरेक्ट में दिया हुआ है और ये भी आपके इंट्रोगेटिव ही है, तो ज़रूर से आपको ये बदलना ही है इंट्रोगेटिव में, प्रश्नवाचक में ज़रूर से बनाइए इसे भी। 13, question number 13, my teacher said to me have you done your work, बहुत ज़रूरी है, ज़रूर से बना लिया होगा आप लोगों ने ये। इसका answer my teacher said to me have you done your work. अब मैं आपको आंसर बता रहा हूँ, वही my teacher का हमने my teacher लिख दिया यहाँ पर, ये लिख दिया my teacher, ठीक है। अब वही प्रश्नवाचक के देखिए तो सेड टू को किस में बदल देंगे, आस्क्ड में बदल देंगे, तो यानी आस्क्ड लिख दिया, मी लिख दिया और ये कोमा हटा दी। अब वाक्य किससे बन रहा है, हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट हो रहा है, यानी प्रश्नवाचक किससे बना रखा है, सहायक क्रिया से। आपको पता है हेल्पिंग वर्ब्स और मॉडल से बनाने वाले जो भी प्रश्नवाचक होते हैं डायरेक्ट इनडायरेक्ट में, उन्हें हम इफ या वेदर से बनाते हैं। नियम वही रहता है, प्रश्नवाचक सकारात्मक हो जाता है, यानी my teacher asked me if इसकी जगह क्या लगाएंगे, इफ। अब you second person है, वही सन बटा एक दो तीन की तरह किससे चेंज होगा, ऑब्जेक्ट से। ऑब्जेक्ट कौन है, मी, यानी आप स्वयं हो। आप स्वयं हो तो मी का क्या कर लेंगे, सब्जेक्ट में। मी तो ऑब्जेक्ट है, सब्जेक्ट क्या हो जाएगा, आई। तो इफ आई और सकारात्मक करेंगे, हे वाला है, हे जे वाला प्रेजेंट परफेक्ट का, तो सीधा क्या होता है, उसी का पास्ट हो जाता है। जैसे प्रेजेंट सिंपल पास्ट सिंपल में गया तो प्रेजेंट परफेक्ट सीधा पास्ट परफेक्ट में चला जाता है। और पास्ट परफेक्ट में कौन सी हेल्पिंग वर्ब आती है, हेड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, यानी इफ आई हेड और डन, डन का डन आएगा ऐसे ही, डन योवर, आ योर है, you you your, second person है, किससे अनुसार चेंज होगा, ऑब्जेक्ट के अनुसार, यानी ये मी। अब आपको सारणी याद करनी होगी, टेबल आती है जो जैसे यहाँ पर दिया हुआ है आई मी माई। अब यू वाली लाइन में चलेंगे हम तो यू यू और योवर, यानी ये किस में चेंज हो जाएगा, योवर माई में चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या आएगा, इफ आई हैड डन और योवर को किस में बदलेंगे, माई में। If I had done my work, और ये फुल स्टॉप लगा दिया। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन हमारा इस प्रकार कंप्लीट हुआ। अब क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है आपके relative pronoun. I know a boy the teacher punished him. इसको आपको हुम में चेंज करना है, हुम से कनेक्ट करना है, ये Relative Pronoun है। I know a boy the teacher punished him, question number fourteen है, इसको आपको चेंज करना है, हुम कनेक्ट करके Relative Pronoun हुम से कनेक्ट करना है। I know a boy the teacher punished him, whom से कनेक्ट करना है। जरूर से इसका आंसर आ गया होगा, I know a boy the teacher punished him, whom से कनेक्ट करना है। और इसका सही आंसर है कुछ भी नहीं करना। हुम वाले में मैंने पढ़ा रखा है Relative Pronoun tricks में, हिम हर देम, इसको हटाकर हुम लगाना होता है। अब आप यहाँ पर समझिए, ये हमने क्या किया, सबसे पहले तो हिम पे गोला कर दिया, नहीं तो बच्चे बहुत सी बार इसको वापस लिख देते हैं। और ये हुम में, अब ये देखिए ये हिम किसके लिए आया है, ये हिम किसके लिए आया है, I know a boy the teacher punish, मैं उस लड़के को जानता हूँ जिसे टीचर ने सजा दी। तो हिम आया है अ बॉय के लिए, तो जिसके लिए भी जो ये संज्ञा है, जिसके लिए भी सर्वनाम आए, ये हुम, वो सर्वनाम हुम में कनेक्ट होकर उस संज्ञा के पास चला जाता है। यानी कि I know a boy, अब ये यहाँ पर देखिए पहला सेंटेंस वैसा का वैसा लिखा हमने। अब ये हिम किसके लिए आया है, बॉय के लिए, तो ये हुम कहाँ आ जाएगा, सीधा उठ के इस बॉय के पास, यानी हुम लिख दिया हमने। अब ये जो भी बचे ना शब्द द टीचर पनिश्ड, ये इसके बाद लिख दे हुम The teacher पूरा हम इसके बाद लिख देंगे और यहाँ पर हमने लिख दिया पनिश्ड। ये हो गया साहब आपका होम से। अब question 15, I went to the museum, my brother works there. इसको आपको वेयर से कनेक्ट करना है। क्वेश्चन नंबर 15 को तुरंत बना लीजिए। I went to there, I went to the museum, my brother works there. ये वेयर से कनेक्ट करना है आपको क्वेश्चन 15। जरूर से आपका आंसर आ गया होगा। इसको वेयर से कनेक्ट करना है और बहुत ही सिंपल तरीका है। आपको अगर ये नहीं आ रहे हैं तो इन सब की मैंने tricks बनाई हुई है। आप चाहे तो framing question trick, tag question trick और भी आपके conjunction trick, Relative Pronoun trick शानदार तरीके से बनाया हुआ है, सिखाया हुआ है, आप वहाँ भी सीख सकते हैं। ज़रूर से आंसर आ गया होगा। और इसका आंसर है वेहर लगाएंगे तो जो जैसे हमने हिम हटाया हुम लगाया तो स्थान सूचक शब्द हटाकर उस जगह वेयर लगाएंगे, यानी यहाँ पर देयर दिया हुआ है तो देयर हटा देंगे। और जैसे इस लड़के के लिए हिम आया था तो वो पूरी संज्ञा उठकर वो सर्वनाम उसके पास गए, ऐसे ये म्यूजियम स्थान है तो ये वेयर कहाँ चला जाएगा, स्थान के पास। यानी हम इसको बनाएंगे I went to the museum, ये तो हम वैसा का वैसा ही लिख देंगे, ठीक है। अब ये देर हटाया तो जैसे ये हुम इसके पास है संज्ञा के पास, ऐसे ये भी वेयर भी कहाँ आएगा, स्थान के पास, यानी वेहर, ये वेहर आ गया। अब ये वेयर हमने यहाँ लिख दिया। अब इसके बाद में ये जो शेष बचा वो पूरा उतार देंगे, वेहर माई और फिर ब्रदर, वेहर माय ब्रदर, और फिर हमने क्या लिखा है ब्रदर लिख के यहाँ पर, और फिर यहाँ पर लिख दिया works, where my brother works, ये हमने पूरा लिख दिया। तो इस प्रकार ये आपका क्वेश्चन नंबर 15 कंप्लीट हुआ। अब आपके हमने टोटल 15 क्वेश्चंस किए हैं और पूरी कोशिश की है कि टेस्ट के साथ मैं आपको समझाऊं कि कैसे इनके आंसर्स आए। फिर भी आपको कोई क्वेरीज हो तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। इनकी मैंने tricks बनाई हुई है, उन्हें भी आप पढ़ें, और जहाँ पर भी जिस भी टॉपिक में आपको कहीं कुछ कमी नज़र आ रही है प्लीज़ उस टॉपिक पर आप मेहनत करें। अभी आपके पास वक्त है, आप जो चाहें कर सकते हैं, लेकिन रोज़ाना एक दिन आपकी एग्ज़ाम में कम हो रहा है, इस बात को विशेष ध्यान रखें। और ज़्यादा से ज़्यादा जितना हो सके आप उन टॉपिक्स को पहले कंप्लीट कर लें जिनमें आपकी आज भी वीकनेस आपको इन टेस्ट से नज़र आ रही है। ये टेस्ट इसीलिए आपके लिए लिए जा रहे हैं। इस video को ज़रूर लाइक शेयर कीजिए और अपने चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए स्टूडेंट्स। Thank you.